Aphakia, aphakia मीन्स जब क्रिस्टलाइन लेंस अब्सेंट होता है आई में, उसे aphakia कहा जाता है। कोज क्या है aphakia के? कंजेनाइटल एब्सेंस है, जन्म से ही लेंस प्रेजेंट नहीं है। सेकंड, सर्जिकल aphakia, अपन ने सर्जरी के दौरान लेंस को निकाल दिया, या फिर कभी-कभी ट्रोमा हो जाता है उसके बाद लेंस अब्जॉर्ब हो जाता है। और चौथा कारण हो सकता है ट्रोमेटिक एक्सट्रैक्शन, ट्रोमा की वजह से लेंस बाहर आ गया, और पोस्टीरियर डिसलोकेशन। तो क्या कोज है aphakia के? क्यों लेंस नहीं है आई में? कंजेनाइटल एब्सेंस हो सकता है, सर्जिकल aphakia हो सकता है, लेंस एब्जॉर्प्शन हो गया है during trauma, trauma, traumatic extraction हो सकता है, या फिर पोस्टीरियर डिसलोकेशन हो गया। क्या सिम्टम मिलेंगे एफेकिक पेशेंट में? सिम्टम सबसे पहला डिफेक्टिव विजन हो जाएगा। दूसरा इरिथ्रोप्सिया और साइनोप्सिया। ये क्या है? जब, अ, लेंस नहीं रहेगा तो, अ, अल्ट्रावायलेट रे और इंफ्रारेड रे ये बढ़ जाएंगी जाना, जिससे आर्थ्रोप्सिया और साइनोप्स-, साइनोसिस होती है। आगे साइन की यदि अगर अपन बात करें तो लिम्बल और कॉर्नियल स्कार मिल सकता है। क्यों? क्योंकि मान लो सर्जरी के बाद लेंस निकाला हो तो। सेकंड, एंटीरियर चेंबर क्या हो जाएगा? डीप मिलेगा और हाइपरमेट्रोपिया मिलेगा। चूंकि कॉर्निया का कितना होता है 44 डायप्टर और 16 डायप्टर किसका होता है? लेंस का। तो ये टोटल आई की अपनी, अ, पावर सिक्सटीन डाय-, 60 डायप्टर होती है, तो ये 16 चला जाएगा तो हाइपरमेट्रोपिया मिलेगा। तीसरा आइरिडोडोनोसिस, आइरिडोडोनोसिस ट्रबलसेंस ऑफ आइरिस मिलेगा, बहुत ज़्यादा आइरिस में मूवमेंट मिलेगा और प्यूपिल हो जाएगी जेड ब्लैक कलर की, और पुरकिंजे इमेज कितनी रहेगी? 2। तो टोटल 4 मिलनी थी, चूंकि यहाँ लेंस की 2 इमेजें नहीं मिलेगी तो बस कॉर्निया की 2 इमेजें मिलेगी। तो क्या साइन मिलेगा? लिम्बल या कॉर्नियल स्कार मिल सकता है, एंटीरियर चैम्बर डीप मिलेगा, हाइपरमेट्रोपिया मिलेगा, आइरिडोडोनोसिस, जेड ब्लैक प्यूपिल और 2 पुरकिंजे इमेज मिलेगी। क्या ट्रीटमेंट देते हैं aphakia के लिए? aphakia के लिए देते हैं स्पेक्टिकल, कॉन्टैक्ट लेंस, आईओएल लगा सकते हैं सर्जरी के दौरान, और रिफ्रैक्टरी सर्जरी की जाती है। अब हम देख लेते हैं pseudophakia. सुबो-, pseudophakia को आर्टिफेकिया भी कहा जाता है, आर्टिफेकिया। तो ये जो होता है जब सर्जरी के दौरान अब, आ, आ, लेंस नहीं होता है या फिर ये कंडीशन अपन ने पढ़ी तो इसमें जब आईओएल डाला जाता है तो इसे pseudophakia कहा जाता है। आगे aphakia का करेक्शन किया हमने, तो ये तीन तरह से हो सकता है। यदि हमने आईओएल की पावर बिल्कुल एग्जैक्ट डाली तो ईमेट्रोपिक रहेगा, या फिर जब हमने ओवर करेक्ट कर दिया रिफ्रैक्टरी एरर को तो कंसेक्यूटिव मायोपिया हो सकता है। ये एक आइडियल कंडीशन थी जिसमें आईओएल की पावर बिल्कुल बराबर दी, बराबर लगाई है जो लेंस की थी एग्जैक्ट, तो ये ईमेट्रोपिक कंडीशन। जबकि इसमें क्या होगा, ओवर करेक्ट कर दिया तो क्या डेवलप हो जाएगा, ज़्यादा पावर का लेंस लगा दिया तो कंसेक्यूटिव मायोपिया डेवलप हो जाएगा।
आगे यदि हमने अंडर करेक्ट करा, कम पावर का लेंस लगाया तो कंसेक्यूटिव हाइपरमेट्रोपिया हो जाएगा। क्या साइन रहेंगे pseudophakia के? जो pseudophakia है उसमें हमें क्या सर्जरी के बाद अपने लेंस निकाला और दोबारा लगाया है तो इसमें सर्जिकल स्कार मिल सकता है। एंटीरियर चेम्बर स्लाइड डीप रहेगा, यहाँ क्या था, डीप था, यहाँ स्लाइड डीप मिलेगा क्योंकि अपन आईओएल लगा चुके हैं। माइल्ड आयरिडोडोनोसिस मिलेगी, ट्रबलसेंस ऑफ आयरिस। अब पुरकिंजे इमेज कितनी हो गई, फोर। क्यों? क्योंकि दो कॉर्निया की और दो आई, दो आईओएल की। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट साइन होता है कि साइनी रिफ्लेक्स मिलता है, तो अपन जब लाइट डालेंगे आंख में तो प्यूपिल पे हमें लाइट चमकती हुई दिखाई देगी, तो ये साइनी रिफ्लेक्स है। तो प्यूपिल कैसी हो जाएगी, ब्लैकिश, ब्लैकिश। इसके मैनेजमेंट के लिए हम यूज करते हैं स्पेक्टिकल, नियर विजन के लिए भी और बाईफोकल। नियर विजन के लिए किसमें यूज करेंगे? नियर विजन के लिए तीनों केसों में यूज किया जा सकता है, जबकि जो बाईफोकल है जनरली हम इन केसेस में यूज करेंगे, मायोपिया या फिर कंसेक्यूटिव हाइपरमेट्रोपिया, और सर्जरी में लेसिक। तो ये हमने कंप्लीट करा aphakia और pseudophakia. Thank you.